आदाब, Pal Pal News के न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. खबर की शुरुआत करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील करना चाहता हूं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक करना ना भूलिएगा। बढ़ते हैं खबर की तरफ। बेटी आसिफा को इंसाफ दिलाने के लिए हर कोई सड़क से संसद तक उतर आया था और बेटी आसिफा की आवाज़ सिर्फ देश ही नहीं विदेशों में भी गूंजी और हर कोई हुकूमत से सवाल करने लगा कि आखिरकार ये आपके देश में चल क्या रहा है। उसके बाद कल पठानकोट ने छह आरोपियों को दोषी करार दिया, जिसमें से तीन को उम्र कैद और तीन को पाँच-पाँच साल की सजा सुनाई गई है। पठानकोट के फैसले के बाद तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं आना शुरू हो गई हैं, जिसमें बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, महबूबा मुफ्ती और उमर अब्दुल्ला ने एक बड़ी बात कही है, जिसके ऊपर आप लोगों को भी ध्यान देना चाहिए। पर कटघरे में आकर के एक ही शख्स हर बार खड़े होते हैं, क्योंकि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की बात इस केस में कड़वी जरूर है, पर सच्चाई बयां करने से बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी रुकने वाले नहीं हैं। तो चलिए पहले जान लेते हैं कि इन तीनों लोगों ने क्या कुछ कहा है फैसले आने के बाद। जम्मू कश्मीर के कठुआ में आठ साल की बच्ची से रेप और उसकी हत्या के मामले में पठानकोट की विशेष अदालत ने छह आरोपियों को दोषी करार दिया और सजा सुनाई। इन सब के बीच ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का बयान सामने आया है। हैदराबाद से सांसद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि भाजपा को बताना चाहिए कि पिछली जम्मू कश्मीर सरकार में उसके मंत्रियों ने कठुआ मामले के आरोपियों के समर्थन में आयोजित रैली में भाग क्यों लिया था। उन्हें बताना चाहिए कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अध्यक्ष ने कहा, भाजपा को ये बताना चाहिए कि उसके मंत्री आरोपियों के समर्थन में क्यों आए थे। उन्होंने दावा किया कि भाजपा तत्कालीन बीजेपी पीडीपी गठबंधन में थी और उससे जुड़े मंत्रियों ने आरोपियों के समर्थन में एक रैली में भाग लिया था। उन्होंने कठुआ मामले में फैसले को लेकर सवालों के जवाब देते हुए कहा कि आरोपी चाहे किसी भी धर्म का हो, उसे न्याय के कटघरे में लाया जाना चाहिए। आपको बता दें कि आरोपियों को दोषी करार दिए जाने के बाद जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हुए कहा कि उम्मीद है कि दोषियों को कड़ी सजा दी जाएगी। महबूबा मुफ्ती ने अपने ट्वीट में लिखा कि इस फैसले का स्वागत करती हूं। यह समय ऐसे घिनौने अपराधों पर राजनीति करने का नहीं है, जहां एक आठ साल की बच्ची को नशीले पदार्थ दिए गए और उसका रेप किया गया और फिर मौत की नींद सुला दिया गया। उम्मीद है कि हमारी न्यायिक व्यवस्था की खामियों का फायदा नहीं उठाया जाएगा और दोषियों को ऐसी सजा दी जाएगी जो दुनिया के लिए मिसाल बन जाए। आरोपियों को दोषी करार दिए जाने के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने कहा कि कानून के तहत दोषियों को कड़ी सजा मिलनी चाहिए। आपको बता दें कि जनवरी 2018 में कठुआ मामले में भाजपा पीडीपी सरकार की बुनियाद हिला दी थी। पूरे डेढ़ साल के बाद सोमवार को पठानकोट की विशेष अदालत ने सात में से छह को दोषी करार दिया। राज्य के कठुआ जिले में खानाबदोश समुदाय की आठ साल की बच्ची के साथ सामूहिक दुष्कर्म और उसकी हत्या का मामला 17 जनवरी को बच्ची का शव बरामद होने के बाद सतह पर आया था। ठीक डेढ़ साल पहले 10 जनवरी को आठ साल की बच्ची को अगवा कर उसका दुष्कर्म किया गया था, फिर उसकी हत्या कर दी गई थी। कठुआ मामले में देश को हिलाकर रख दिया था। 12 जनवरी को हीरानगर पुलिस स्टेशन में पीड़िता के पिता की शिकायत पर एफआईआर दर्ज की गई। शिकायत दर्ज करने के बाद पांच दिन बाद बच्ची का शव बरामद होने पर पोस्टमार्टम में सामूहिक दुष्कर्म और हत्या की पुष्टि हुई थी। उस समय पीडीपी भाजपा की सरकार थी। मुख्यमंत्री व गृह विभाग का प्रभार संभालने वाली महबूबा मुफ्ती ने 22 जनवरी को यह मामला जम्मू कश्मीर पुलिस की अपराध शाखा को सौंप दिया था। इस मामले के तूल पकड़े जाने के बाद 17 जनवरी 2018 को हिंदू एकता मंच संगठन ने मामले में सीबीआई जांच करवाने की मांग पर आंदोलन शुरू कर दिया। कठुआ में वकीलों ने भी इसके समर्थन में रैली निकाली। इसमें भाजपा के स्थानीय विधायक राजीव जसरोटिया व अन्य कुछ नेता भी शामिल थे। कठुआ मामले के बाद राज्य में भाजपा पीडीपी सरकार के हित टकरा गए व ये मामला सतह पर आने के ठीक छह महीने के बाद 19 जून 2018 को बीजेपी पीडीपी की सरकार गिर गई। इससे पहले पुलिस की क्राइम ब्रांच ने 10 फरवरी 2018 को पुलिस के special police officer Deepak Khajuria को गिरफ्तार कर लिया था।
इसके बाद पुलिस द्वारा इस मामले में मास्टरमाइंड करार दिए गए सांझी राम ने 5 अप्रैल 2018 को पुलिस के आगे आत्मसमर्पण कर दिया था। इसके बाद 9 अप्रैल 2018 को पुलिस ने आठ आरोपियों में से सात के खिलाफ कठुआ की अदालत में आरोप पत्र दाखिल किया। अगले दिन आठवें अभियुक्त के खिलाफ चार्जशीट दायर की गई, जिसके किशोर होने का दावा किया जा रहा था। कठुआ मामले में सियासत के चलते भाजपा ने अपने 13 अप्रैल 2018 को मंत्रियों चौधरी लाल सिंह और चंद्र प्रकाश गंगा से इस्तीफा ले लिया था। वहीं पुलिस ने 14 अप्रैल 2018 को अपराध शाखा के अधिकारियों को अदालत में चार्जशीट दाखिल करने से रोकने के लिए वकीलों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की। इसके बाद 16 अप्रैल 2018 को सुप्रीम कोर्ट ने जम्मू कश्मीर सरकार से इस पर बात की और जवाब मांगा कि पीड़िता के परिवार वालों ने मामले के ट्रायल को राज्य से बाहर कराए जाने की मांग की है। वहीं 18 अप्रैल 2018 को पहली सुनवाई में क्राइम ब्रांच से कहा गया कि सभी आरोपियों को आरोप पत्र की कॉपी दी जाए। इसके बाद 7 मई 2018 को सुप्रीम कोर्ट ने मामले को पंजाब के कठुआ से पठानकोट में शिफ्ट किया। इस मामले की सुनवाई 3 जून को पूरी हुई। वह 10 जून 2019 को सामूहिक दुष्कर्म और उसकी हत्या के मामले में विशेष अदालत ने सात में से छह आरोपियों को दोषी करार दिया। आपको बता दें कि पठानकोट की विशेष अदालत ने सांझी राम, परवेश दोषी और दीपक खजूरिया को उम्र कैद की सजा सुनाई। वहीं head constable Tilak Raj, assistant sub inspector Anand Dutta और SPO special police officer Surinder Verma को पाँच पाँच साल की कैद और पचास पचास हजार रुपए के जुर्माने की सजा सुनाई है। तो दोस्तों, आपने देखा कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने भारतीय जनता पार्टी पर कटाक्ष करते हुए कहा कि अब वो लोग कहाँ हैं जो उस समय ये दावा कर रहे थे कि बच्ची का रेप नहीं हुआ और आरोपियों के समर्थन में आकर के तिरंगा यात्रा निकाल रहे थे। मैं भाजपा से जवाब मांगता हूं कि आखिरकार क्या सोच करके उनके नेता और मंत्री आरोपियों के समर्थन में रैली निकाल रहे थे। तो वहीं महबूबा मुफ्ती ने भी फैसले का स्वागत किया, पर कहीं ना कहीं नाराजगी भी उन्होंने जाहिर की कि आरोपियों की सजा उम्र कैद नहीं, कोई बड़ी सजा होनी चाहिए थी जिससे वो देश के लिए मिसाल बनते। तो वहीं उमर अब्दुल्ला ने भी नाराजगी जताई, पर कोर्ट के फैसले पर सहमति जताई कि हमें कोर्ट पर यकीन है और हम उनके फैसले का स्वागत करते हैं, पर यह उम्र कैद की सजा फांसी में तब्दील होनी चाहिए थी।
मैं लगातार इस खबर पे बना हुआ हूं और जब से ये केस की सुनवाई और केस का रिजल्ट हम लोगों के सामने आया है, तमाम तरीके के फोन कॉल आना शुरू हो गए हैं और हर कोई यही मांग कर रहा है कि कोर्ट से आगे जाना चाहिए और जिन आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई है उन्हें फांसी के तख्ते पर चढ़ा देना चाहिए। चाहे बेटी आसिफा हो, चाहे बेटी ट्विंकल हो, चाहे संजली हो, हर किसी आरोपी को मौत की सजा सुनाई जानी चाहिए, क्योंकि जब तक एक कठोर सजा नहीं दी जाएगी तब तक इन देश में ऐसा ही चल।